doctorpolity पे मैं हूं Savtantar Siwach और आज हम ARTICLE 14 के बारे में बात करेंगे, राइट टू इक्वालिटी के बारे में बात करेंगे। जब हमारे फाउंडिंग फादर्स CONSTITUTION को बना रहे थे, ड्राफ्ट CONSTITUTION को डिस्कस कर रहे थे, उस वक्त ARTICLE 14 को ARTICLE 21 के साथ में रखा गया था, साथ में ज्वाइन करके रखा गया था। उस वक्त उस ARTICLE का नाम था right to life and liberty and equality before law. परंतु बाद में जैसे जैसे डिस्कशन बढ़ता गया, उन्हें लगा कि ARTICLE 14 ARTICLE 21 से सेपरेट होना चाहिए, इक्वालिटी का जो राइट है वो right to life and liberty से सेपरेट होना चाहिए। तो तब ARTICLE 14 में इक्वालिटी बिफोर लॉ को सेपरेट कर दिया गया ARTICLE 21 से। उस वक्त ARTICLE 21 को बोला जाता था, उस वक्त उसका नाम ARTICLE 21 नहीं था, कोई और ARTICLE था, परंतु जो ARTICLE ARTICLE 21 के बारे में बात करता है उस ARTICLE का नाम था right to life and liberty and equality before law. परंतु बाद में ARTICLE 14 में equality before law and equal protection of laws आ गए और जो ARTICLE 21 है वो right to life and liberty हो गया। तो ARTICLE 14 को हमारे CONSTITUTION में फंडामेंटल राइट क्यों माना गया है? फंडामेंटल मतलब वो हमारे जीवन के लिए इतना ज़्यादा असेंशियल क्यों माना गया है? क्योंकि ARTICLE 14 हमारे जो बेसिक ह्यूमन इंस्टिंक्ट्स होते हैं, कौन से इंस्टिंक्ट्स? वो वाले इंस्टिंक्ट्स जिनसे हम डिमांड करते हैं जस्टिस, जिनसे हम डिमांड करते हैं फेयरनेस, जिससे हम डिमांड करते हैं कि हमारे साथ कोई आर्बिट्रेरी ट्रीटमेंट ना हो, उन सबको ARTICLE 14 रिप्रेजेंट करता है कि इक्वालिटी बिफोर लॉ रीजनेबल होना चाहिए। जो article equality before law and equal protection of laws है, जो उनका एप्लीकेशन है वो रीजनेबल होना चाहिए, वो आर्बिट्रेरी नहीं हो सकता है, किसी के साथ आर्बिट्रेरी बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता है। और सोसाइटी में फेयरनेस और जस्टिस को रिप्रेजेंट करने के लिए ARTICLE 14 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हिस्टोरिकली हम देखें तो राइट टू इक्वालिटी का जो एवोल्यूशन हुआ है वो डेमोक्रेसी के साथ साथ और जो सिविल राइट्स मूवमेंट्स हुई हैं उनके साथ साथ हुआ है। भारत में जो राइट टू इक्वालिटी की डिमांड आई वो मोटे तौर पे देखा जाए दो जगह से आई। एक तो ब्रिटिश रूल, जहाँ पे ब्रिटिशर्स को सुपीरियर और इंडियंस को इंफीरियर दिखाया जाता था। दूसरा, हमारा सोशल सिस्टम भी कुछ कम नहीं था, उसको भी चार भागों में डिवाइड किया हुआ था और उसमें जो ऊपर दर्जे के लोग थे वो नीचे दर्जे के लोगों को नीचा देखते थे, उनके साथ बुरा ट्रीटमेंट करते थे। तो इस वजह से जब नेशनल मूवमेंट शुरू हुई तो केवल हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ नहीं लड़ रहे थे, हम अपने सोशल सिस्टम्स अनटचेबिलिटी के खिलाफ भी लड़ रहे थे। महात्मा गांधी ने अनटचेबिलिटी को एक बड़ा इशू बनाया था अपनी नेशनल मूवमेंट में। तो इस वजह से हम देखते हैं कि जब CONSTITUTION मेकर्स ने CONSTITUTION बनाना शुरू किया तो राइट टू इक्वालिटी उसमें बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट इशू था।
उसी तरफ अगर हम यूके की हिस्ट्री को देखें तो वहाँ पे पहले किंगडम होता था। किंग की जो लॉ मेकिंग पावर्स थी वो बाद में पार्लियामेंट के हाथ में आई और पार्लियामेंट की लॉ मेकिंग पावर्स से एक नए कंसेप्ट का उदय हुआ जिसका नाम था rule of law. Rule of law का मतलब था जैसे रूल ऑफ किंग होता था पहले, अब रूल ऑफ लॉ हो गया। क्यों? क्योंकि किंग जो सबसे सुप्रीम होता था, अब जो सारी पावर्स जो लॉ बनाने की थी वो पार्लियामेंट के पास थी और जो लॉ उन्होंने बनाया है वो सुप्रीम पोजीशन में था सोसाइटी की। अब इसकी वजह से क्या हुआ कि रूल ऑफ लॉ में एक फंडामेंटल कंसेप्ट आता है equality before law. Equality before law का मतलब है कि लॉ के सामने हर कोई इक्वल है, किस, किसी के बीच में भेदभाव नहीं हो सकता और लॉ सबसे ऊपर है। तो यूके में जो इक्वालिटी की डिमांड थी वो इक्वालिटी बिफोर लॉ के रूप में उदय हुई। जो एवी डाइसी यूके के एक स्कॉलर थे, उन्होंने द CONSTITUTION ऑफ यूके में पूरे अच्छे से डिस्क्राइब किया है कि इक्वालिटी बिफोर लॉ का क्या मतलब होगा। इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। वहीं अगर हम यूएसए में देखें तो जो इक्वालिटी की डिमांड है वो स्लेवरी से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है। यूएसए पहले एक ब्रिटिश कॉलोनी था, उसके बाद वो फ्री हुआ, उसने अपना एक CONSTITUTION बनाया, परंतु CONSTITUTION बनाने के वक्त भी यूएसए में स्लेवरी बहुत ज़्यादा थी। तो लगभग 100 साल बाद, CONSTITUTION बनने के 100 साल बाद स्लेवरी को एबोलिश किया गया और उसके एक दो साल के बाद इंट्रोडक्शन होता है यूएसए में इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज का। इक्वालिटी बिफोर लॉ यूके में इवॉल्व होता है और equal protection of laws USA में इवॉल्व होता है। और जब हम अपना भारत का CONSTITUTION बनाते हैं तो हम इक्वालिटी बिफोर लॉ यूके से उठाते हैं और equal protection of laws USA से उठाते हैं और हमारे ARTICLE 14 की स्थापना करते हैं। तो हम देखते हैं कि भारत में जो राइट टू इक्वालिटी है उसके दो पार्ट्स हैं, एक ARTICLE 14 क्लॉज 1 में, एक ARTICLE 14 क्लॉज 2 में। ARTICLE 14 क्लॉज 1 में इक्वालिटी बिफोर लॉ है वो यूके से आता है। ARTICLE 14 क्लॉज 2 में जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज है वो यूएसए से आता है। तो अब हम एक एक करके इन दोनों कंसेप्ट्स को समझेंगे। जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है वो एक इंग्लिश कंसेप्ट है, वो यूके से आया है। वो रूल ऑफ लॉ का एक अभिन्न अंग है। रूल ऑफ लॉ हमने देखा था कि जहाँ पे लॉ सुप्रीम होता है, जब लॉ सुप्रीम होता है तो उसमें एक और कंडीशन होती है कि उसमें इक्वालिटी बिफोर लॉ होता है। इक्वालिटी बिफोर लॉ के तीन मोटे मोटे कंसेप्ट हैं। पहली बात कि लॉ सबसे ऊपर है। जैसे हम देखते हैं कि चाचा विधायक है हमारे, वो लॉ को नहीं मानेंगे, वो ट्रैफिक रूल्स को नहीं मानेंगे, पर इक्वालिटी बिफोर लॉ ये इंश्योर करता है कि आपके चाचा लॉज को माने, वो लॉ से ऊपर ना हो, क्योंकि आपके चाचा से ऊपर भी लॉ है। तो इक्वालिटी बिफोर लॉ प्रोहिबिट करता है कि कोई स्पेशल प्रिविलेज किसी को ना हो, किसी को डिस्क्रिमिनेशन ना हो और लॉ सबसे ऊपर रहे।
तो ये जो तीन कंसेप्ट हैं वो इक्वालिटी बिफोर लॉ के तीन सबसे असेंशियल कंपोनेंट्स को फॉर्म करते हैं, बनाते हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए तो इक्वालिटी बिफोर लॉ को एक नेगेटिव कंसेप्ट बोला जाता है। नेगेटिव इसलिए नहीं कि ये बुरा कंसेप्ट है, नेगेटिव इसलिए कि ये जो कंसेप्ट है ये प्रोहिबिट करता है, लोगों को रोकता है इक्वालिटी को तोड़ने से। कैसे? लॉ से ऊपर कोई नहीं होगा, आपके चाचा लॉ से ऊपर नहीं हो सकते, ये रोका रोका जा रहा है। दूसरा, सबको बराबर ट्रीटमेंट मिलेगा, किसी को स्पेशल प्रिविलेजेस नहीं मिलेंगे। तो इस वजह से जो यूके का इक्वालिटी बिफोर लॉ है उसे एक नेगेटिव कंसेप्ट बोला जाता है कि कोई स्पेशल प्रिविलेज ना हो और लॉ से ऊपर कोई ना हो। इसके ऑपोजिट जो equality equal protection of laws है उसको पॉजिटिव बोला जाता है, जो हम इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज में हम देखेंगे। इक्वालिटी बिफोर लॉ को जो हम पॉपुलर कल्चर में देखते हैं तो वो जो फोटो आपने देखा होगा कि आंखों पे पट्टी बंधे हुए, जिसे लेडी जस्टिस बोला जाता है, हाथ में तराजू लिए हुए जो आंखों पे पट्टी बांध के जो लेडी खड़ी होती हैं उन्हें लेडी जस्टिस बोला जाता है और वो इक्वालिटी बिफोर लॉ को रिप्रेजेंट करती हैं। उसका क्या मतलब हुआ, आंखों पे पट्टी क्यों है? क्योंकि वो किसी को स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं देंगी। हाथ में तराजू क्यों है? हर किसी को बराबर फैक्ट्स के बेसिस पे तोला जाएगा, किसी को किसी को हर किसी को फैक्ट के आधार पे तोला जाएगा, कि भावनाओं के आधार पे ये डिसाइड नहीं किया जाएगा ये ये जो साइड है ये सही है और ये साइड गलत है। तो जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है उसको लेडी जस्टिस रिप्रेजेंट करती है। इसके अलावा जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है वो एक यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है। यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट का क्या मतलब हुआ कि ये सबके ऊपर यूनिफॉर्मली लागू होता है। ये समाज में किसी को आ, किसी क्लासिफिकेशन को अलाउ नहीं करता है कि इनको कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट मिल जाए और इनको ना मिले। हालांकि equality equal protection of laws होगा, उसमें हम देखेंगे कि वो यूनिफॉर्म नहीं होता है, पर इक्वालिटी बिफोर लॉ है वो सबको बराबर सेम दृष्टि से और बिना डिस्क्रिमिनेशन के देखता है। जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है वो एक फिलोसॉफिकल कंसेप्ट है। इसका मतलब कि हम एक ऐसा समाज चाहते हैं जो लॉ के अनुसार चले, किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो उस समाज में और किसी को स्पेशल प्रिविलेजेस ना हो, कि इसका मतलब कि ऐसा समाज जिसमें हर कोई बराबर हो। परंतु ये प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस में थोड़ा सा कमज़ोर पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि अगर किसी समाज के तबके में कोई इंसान डिस्क्रिमिनेटेड है, फॉर एग्जांपल कोई डिफरेंटली एबल्ड है कोई इंसान, वो जनरल पॉपुलेशन के साथ compete करने में कमज़ोर रहेगा। इस वजह से ये अगर हम उसको जैसे एक मछली को और एक खरगोश को रेस नहीं करवा सकते हैं, इसी प्रकार से हम समाज में सब इंसानों को अगर बराबर मान लेंगे तो ये भी एक तरीके की इनइक्वालिटी ही होगी, एक तरीके का डिस्क्रिमिनेशन होगा कि कोई इंसान जो रेस नहीं कर सकता है, आप उसको जनरल पॉपुलेशन के साथ रेस करवा रहे हैं। यहाँ पर इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ इसके कॉम्प्लीमेंट्री आता है। जो हमने इंडिया ने जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ को भी ARTICLE 14 में मिलाया है, वो इसीलिए कि जहाँ पे इक्वालिटी बिफोर लॉ कम रह जाता है या फिर समाज में समाज की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने में कम रह जाता है, वहाँ पे इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ उस खाली जगह को भरता है, जो हम इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ में देखेंगे। अब हम देखते हैं इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज जो यूएसए से आया है। जब हम इक्वालिटी को देखते हैं तो इक्वालिटी दो काम करती है। एक तो वो करती है प्रोहिबिट डिस्क्रिमिनेशन को, एक वो करती है एनेबल इक्वल ट्रीटमेंट को। तो जो प्रोहिबिट करता है, जो नेगेटिव कंसेप्ट होता है, वो हमने देखा इक्वालिटी बिफोर लॉ में। अब ये जो दूसरा कंसेप्ट है वो एक पॉजिटिव कंसेप्ट है जो एनेबल करता है इक्वल ट्रीटमेंट। इक्वल ट्रीटमेंट कैसे? जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है उसके भी तीन ही सबसे मेजर कंपोनेंट्स होते हैं। तीन मेजर कंपोनेंट्स क्या? पहला, इक्वल सर्कमस्टेंसेस में इक्वल ट्रीटमेंट होगा, सिमिलरली सिचुएटेड जो लोग होंगे उनको सेम ट्रीटमेंट मिलेगा, और like should be treated alike. इसका मतलब ये है कि जो लोग डिफरेंट हैं उनको एक जैसा ट्रीटमेंट नहीं मिलना चाहिए, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो इक्वालिटी बिफोर लॉ जिस जगह को छोड़ देता है, समाज में जस्टिस को छोड़ देता है, वहाँ पे इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ उस जगह को भरता है। कैसे? एक सोसाइटी में जिसमें कोई डिफरेंटली एबल्ड है, अगर वो रेस में कॉम्पीट करेगा, उसको डिफरेंटली एबल्ड की जो रेस होगी केवल उसी में पार्टिसिपेट करना चाहिए। इसका मतलब like should be treated alike. ये चीज़ जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है वो मिस कर जाता है। इक्वालिटी बिफोर लॉ बोलता है कि हर किसी को बराबर आ, की एडवांटेजेस होंगी, बराबर की डिसएडवांटेजेस होंगी, किसी के साथ स्पेशल प्रिविलेजेस किसी को नहीं दी जाएंगी। तो जो डिफरेंटली एबल्ड है, अगर उसको आप एक जो फिट इंसान है उसके साथ अगर आप रेस करवाओगे तो वो एक तरीके का डिस्क्रिमिनेशन ही है, एक तरीके का आंखें बंद कर लेना है, जो आपके सामने दिख रहा है कि जो इनजस्टिस है उसके बदले आंखें बंद कर लेना है। जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है वो इन आंखों को खोलता है। जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है वो एक पॉजिटिव कंसेप्ट है, वो इनेबलिंग कंसेप्ट है, वो इनेबल करता है कि हर जो जो इक्वालिटी है वो ब्लाइंड ना हो, वो जो डिफरेंसेस होते हैं, नेचुरल डिफरेंसेस होते हैं लोगों के बीच में या सामाजिक डिफरेंसेस होते हैं, उसके प्रति सेंसिटिव हो। हमारी नीड्स के अकॉर्डिंग रिस्पॉन्सिव होना चाहिए इक्वालिटी को। जो इंसान है, जो इंसानों के बीच में डिफरेंसेस हैं उनके प्रति सेंसिटिविटी होनी चाहिए। इस वजह से जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है वो एक इनेबलिंग प्रोविजन है जो इक्वालिटी को इनेबल करता है।
Equal protection of law non uniform भी है। जो हमने इक्वालिटी बिफोर लॉ देखा था वो यूनिफॉर्म एप्लीकेशन था कि सब सब सिटीजन्स बराबर हैं, जबकि वो एक्चुअल में नेचुरली हो सकता है सिटीजन्स बराबर ना हो। But equal protection of law non uniform application रखता है। उसमें जो कमज़ोर तबके हैं उनको ज़्यादा सपोर्ट दिया जाता है, जो ऊंचे तबके हैं उनको सपोर्ट कम दिया जाता है या नहीं दिया जाता है। इस वजह से हम बोलेंगे कि जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है वो नॉन यूनिफॉर्म है। इसके अंतर्गत जैसे विमेन है, एस सी एस टी हम देखते हैं, डिफरेंटली एबल्ड हैं, उन सब तबकों को जो सपोर्ट दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा वो अलाउड होता है, जो इक्वालिटी बिफोर लॉ में अलाउ नहीं होगा क्योंकि उसमें तो आप किसी को स्पेशल प्रिविलेजेस नहीं दे सकते हैं। इसके अलावा जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है वो स्पेसिफिक है। जो हमने देखा था कि इक्वालिटी बिफोर लॉ ज़्यादा फिलोसॉफिकल है, ज़्यादा इक्वालिटी को ज़्यादा फिलोसॉफिकल एंगल से देखता है। ये ज़्यादा जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है वो प्रोसीजरल एंगल से देखता है, उसकी रियल एप्लीकेशन के एंगल से देखता है। तो इक्वालिटी बिफोर लॉ को हम बोल सकते हैं फिलोसॉफिकल एंगल है, और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है वो ज़्यादा प्रोसीजरल एंगल है। तो ये सारा डिस्कशन हमारा कंप्लीट करता है राइट टू इक्वालिटी जो ARTICLE 14 में आता है। इसमें केवल एक कंसेप्ट बचता है कि ये जो राइट टू इक्वालिटी है इसमें हमने पर्सन किसको माना है, कि ये किसके ऊपर लागू होता है, ये केवल इंसानों के ऊपर लागू होता है या फिर और चीज़ों के ऊपर भी लागू होता है। तो जो डेफिनेशन हमने ARTICLE 14 में रखी है वो जो पर्सन की डेफिनेशन है वो एक ह्यूमन बीइंग की डेफिनेशन नहीं है, वो लीगल पर्सन की डेफिनेशन है। लीगल पर्सन का मतलब कोई ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकती है। आजकल हमने देखा है कि जो रिवर्स हैं उनको भी एक लीगल पर्सन माना गया है। तो इस वजह से जो ये राइट टू इक्वालिटी है वो केवल ह्यूमंस तक सीमित नहीं है, ये ऑर्गेनाइजेशंस को भी अलाउड है। और ये जो आ, जो लीगल डेफिनेशन है जो पर्सन की जैसे जैसे इवॉल्व होती है तो वो सब उन लीगल पर्सन्स तक एक्सटेंड होती है, जिसमें रिवर्स भी आप देख सकते हैं। आगे हम ARTICLE 19 और ARTICLE 21 को भी पढ़ेंगे। तो ARTICLE 14, ARTICLE 19 और ARTICLE 21 एक गोल्डन ट्रायंगल बनाते हैं। ये तीनों आर्टिकल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं ह्यूमन डिग्निटी को इंश्योर करने के लिए। ये फंडामेंटल राइट्स के जो हार्ट हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं कि बाकी सारे आर्टिकल्स अगर ना भी हों तो ARTICLE 14, ARTICLE 19 और ARTICLE 21 की डिफरेंट इंटरप्रिटेशन से हम इंश्योर कर सकते हैं कि जो ह्यूमन डिग्निटी है और जो बाकी फंडामेंटल राइट्स जो चीज़ हमें प्रोवाइड करते हैं वो ये तीन आर्टिकल्स की जो फिलॉसफी है वो वही रिप्रेजेंट करती है जो हमारे पूरे फंडामेंटल राइट्स की लिस्ट है वो रिप्रेजेंट करती है। तो ये गोल्डन ट्रायंगल के बारे में हम बाद में पढ़ेंगे ARTICLE 19 और 21 के बाद।
तो ये जो पूरा डिस्कशन है वो ARTICLE 14 का जो पॉलिटी पार्ट है उसको कंप्लीट करता है। पर ARTICLE 14 हमने शुरुआत में बताया था कि बहुत ही फंडामेंटल है हमारी लाइफ में। तो ये ARTICLE 14 की जो इश्यूज़ हैं हम हमारे आसपास कहाँ पे देखते हैं? आपने देखा होगा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है या सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल है, उसके बारे में जो आपने डिस्कशन देखा होगा वो भी राइट टू इक्वालिटी को ही, राइट टू इक्वालिटी उसका कोर बनता है उस इशू का। इसके अलावा आप देखोगे जो दलित एट्रोसिटीज़ होती हैं वो भी डिस्क्रिमिनेशन को दिखाती हैं हमारे समाज में कि केवल दलित होने की वजह से किसी की, किसी के ऊपर कोई इंसान एट्रोसिटीज़ करता है, तो ये भी हमारे ज़िंदगी का एक राइट टू इक्वालिटी का एक आईना दिखाता है हमारी सोसाइटी को। इसके अलावा आपने देखा होगा विमेंस के इशू में जो सबरीमाला टेम्पल एंट्री का जो इशू था वो भी इक्वालिटी का ही इशू है कि जस्ट विमेन होने की वजह से कोई टेम्पल में एंट्री नहीं कर पा रहा है, तो ये भी इक्वालिटी का उस, उस इशू का जो कोर है वो भी इक्वालिटी ही है। इसके अलावा आपने देखा होगा आर्टिकल एक, तीन सौ सतहत्तर या फिर जो गे राइट्स हैं, जो एलजीबीटी की जो मूवमेंट चली है वो भी राइट टू इक्वालिटी ही उसका कोर फॉर्म करता है। वो भी बोलते हैं कि हमें भी जो आम इंसान है उसके बराबर के हक, उसके बराबर के राइट टू मैरिज, ये सारे हक हमें मिलने चाहिए। तो इक्वालिटी इस इशू का भी कोर है। इसके अलावा अगर हम देखें कि जो वन रैंक वन पेंशन का जो इशू था वो भी यही बोल रहे हैं कि जो सेम रैंक के जो, जो रिटायर्ड आर्म्ड फोर्सेस से जो रिटायर्ड हैं पेंशनर्स हैं उनको भी सेम पेंशन मिलनी चाहिए, हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन कैसे हो रहा है। तो ये जो मोटे मोटे इशू हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, दलित एट्रोसिटीज़ है, सबरीमाला है, गे राइट्स का इशू है, वन रैंक वन पेंशन का इशू है, आप देख सकते हैं हमारे जीवन में आसपास बहुत सारे इशूज़ हैं जो राइट टू इक्वालिटी जिनका कोर है, जो फॉर्मेशन है, और ये राइट टू इक्वालिटी हमारा CONSTITUTION इंश्योर करता है एज अ फंडामेंटल राइट। अगर हम हिस्टोरिकली राइट टू इक्वालिटी को ट्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं जो चालकोलिथिक कल्चर भारत में आए उसमें भी इनइक्वालिटी थी समाज में। उसमें जो चीफ होते थे उसके घर स्क्वायर बने होते थे और जो जनरल पॉपुलेशन है उन उसके घर राउंड हट्स के होते थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी हम देखते हैं जो रूलिंग क्लास है वो ऊंचाई पे रहती थी और जो जनरल पॉपुलेशन है वो नीचे वाले एरिया में रहती थी। वैदिक कल्चर में, जो वैदिक कल्चर है उसमें भी हम देखते हैं कि धीरे धीरे समाज को चार तबकों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य, इनमें डिवाइड कर दिया गया। परंतु जब जब इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़ती है समाज में तो उसके खिलाफ रिएक्शंस भी बढ़ती हैं। जब वैदिक कल्चर में इनइक्वालिटीज़ हिंड्रेंस होने लगी इकोनॉमिक एक्टिविटी, सामाजिक ताने बाने को, तब बुद्धिज़्म का उदय होता है। और बुद्धिज़्म उस समय एक रेवोल्यूशनरी एक स्टेप था। बुद्धिज़्म समाज में जो इनइक्वालिटीज़ थी उसको रिकग्नाइज नहीं करता था, उसमें कोई भी एंट्री कर सकता था, उसमें जो कास्ट सिस्टम था उसको बुद्धिज़्म नहीं मानता था। तो इसके चलते जैसे जैसे हम देखते हैं इनइक्वालिटी समाज में ज़्यादा बढ़ती है, उसी वक्त उसके खिलाफ रिएक्शंस भी उसी वक्त बढ़ती हैं। इसी तरीके से बुद्धिज़्म जब बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ तो हिंदुइज़्म ने भी अपने अंदर रिफॉर्म्स किए कि इनइक्वालिटी जो हम प्रैक्टिस करते हैं, जो कास्ट सिस्टम में इनइक्वालिटीज़ हैं, उसको थोड़ा सा टोन डाउन किया जा सके। आदि गुरु शंकराचार्य हैं, उन्होंने बुद्धिज़्म को, उन्हें बोला जाता है कि उन्होंने बुद्धिज़्म को भारत में समाप्त करने के लिए फिलोसॉफिकली सबसे बड़ा स्टेप लिया। जो उनकी फिलॉसफी अद्वैतवाद थी, नॉन डुअलिज्म वाली फिलॉसफी थी, हर इंसान में भगवान बसता है, ये अद्वैतवाद बताता है। तो ये फिलोसॉफिकली इक्वालिटी को हमारे जहन में भरता है। हिंदुइज़्म जो पहले कास्ट सिस्टम में सोसाइटी को डिवाइड कर रहा था, उसने अब अद्वैतवाद के थ्रू ये रिकॉग्नाइज किया कि हर एक इंसान में भगवान बसता है। मेडिवल भारत में भी जब हम देखते हैं कि सूफी ट्रेडिशन है या फिर भक्ति ट्रेडिशन है, उसमें भी हर किसी को बराबरी का दर्जा देना एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट उसकी एक वैल्यू थी, बहुत ही इम्पॉर्टेंट उसका एक एम था। जैसे कि हम देखते हैं भक्ति मूवमेंट में एकता का पाठ भी पढ़ाते हैं और बराबरी का पाठ भी पढ़ाते हैं। कोई जुलाहा है, कोई भक्ति मूवमेंट का जो हीरो है, कोई बढ़ई है, कोई बुचर है। तो इस तरीके से वो सब के सब समाज में जो इनइक्वालिटी है उसको इग्नोर करते हैं और उसको बोलते हैं कि ये जो इनइक्वल जो समाज है वो सस्टेनेबल भी नहीं है और डिज़ायरेबल भी नहीं है। और आखिर में जब मॉडर्न इंडिया में यूरोपियन रूल आता है, जब रेसिज्म प्रैक्टिस किया जाता है, भारतीयों को इन्फीरियर और यूरोपियंस को सुपीरियर दिखाया जाता है, तब भी एक रिएक्शन उत्पन्न होती है जिसे हम नेशनल मूवमेंट बोलते हैं, जिसे गांधी लीड करते हैं और जो अनटचेबिलिटी के ख़िलाफ़ भी हैं, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ भी हैं, और वो हर उस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं जो इंसान को उसकी डिग्निटी से दूर करता है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं भारत में भी ये जो इक्वालिटी का जो सफ़र रहा है वो ऊपर नीचे चलता है। जब जब समाज में इनइक्वालिटी बढ़ती है, इक्वालिटी के सपोर्ट में मूवमेंट्स होती हैं और उसको इंश्योर किया जाता है कि समाज में बैलेंस बना रहे।